नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant विधानसभा परिसर में नेताओं संग खेली होली। जैसे जैसे होली की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे लोग समेत Jharkhand के नेताओं में भी होली की खुमार चढ़ने लगी है। बता दें, मंगलवार को विधानसभा परिसर में होली मिलन समारोह का आयोजन हुआ। मंगलवार को विधानसभा परिसर में होली मिलन समारोह का आयोजन में सत्ता पक्ष के साथ साथ विपक्ष के नेताओं ने भी जमकर एक दूसरे के साथ अबीर खेले। इस दौरान सीएम Hemant सोरेन ने भी काफ़ी झूमते नजर आए। इस मौके पर सीएम ने राज्यवासियों को होली की बधाई और शुभकामनाएं भी दी है। मौसम विभाग के अनुसार Ranchi सहित Jharkhand के कई जिलों में आंशिक बादल छाए रहेंगे, बारिश का अनुमान नहीं है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 16 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। आसमान में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। यह स्थिति 20 मार्च तक संभव है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान में बताया कि होली के दिन आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, हालांकि बारिश का अनुमान नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार 16, 19 एवं 20 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा, आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। वहीं 17 व 18 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। हाथियों के उत्पात से मौत पर परिजनों को मिलेगा साढ़े छः लाख रुपए। हाथियों के उत्पात से जान माल की क्षति होने पर मिलने वाली मुआवजा राशि को राज्य सरकार जल्द बढ़ाएगी। वर्तमान में हाथियों के उत्पात से मौत होने पर मृतक के परिजनों को चार लाख रुपए मिलते हैं। सरकार इसे साढ़े छः लाख करने जा रही है। वहीं मकान के क्षतिग्रस्त होने पर चालीस हजार रुपये की जगह पैंसठ हजार रुपये देगी। Jharkhand vidhansabha में इसकी जानकारी प्रभारी मंत्री चंपई सोरेन ने दी है। वे कांग्रेस विधायक नमन बिक्सल कोनगाई से अल्पसूचित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। Jharkhand के सभी विधानसभा क्षेत्र में बनेंगे स्टेडियम। Jharkhand सरकार हर विधानसभा क्षेत्र में एक एक स्टेडियम बनाएगी। इसके लिए सभी विधायक एक एक स्टेडियम की अनुशंसा कर सकेंगे। पर्यटन व खेल मंत्री हफीजुल हसन ने Jharkhand vidhansabha में इसकी घोषणा की है। वे कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह के तारांकित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। उन्होंने कहा कि महगामा में स्टेडियम बनाने के लिए विधायक ने प्रस्ताव लाया है। सरकार ने गोड्डा के उपायुक्त को जमीन चिन्हित कर सूचना देने को कहा। इस पर विधायक दीपिका पांडे सिंह भी अगर जमीन उपलब्ध करवा दे तो तेजी से कार्रवाई हो सकेगी। under 18 mahila football में भारत ने नेपाल को हराया। under 18 mahila football में मेजबान भारतीय टीम ने नेपाल को 5-0 से हरा दिया है। उद्घाटन के कुछ मिनट बाद ही बढ़त बना ली। यहां जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में खेले जा रहे मैच में भारत ने नेपाल पर 3-0 की बढ़त हासिल कर ली है।
भारतीय टीम की 11 नंबर खिलाड़ी अनीता कुमारी दोनों गोल करने में कामयाब रही। वहीं छत्तीसवें मिनट पर भारत ने तीसरा गोल मारा। यह गोल लिंडा के नाम रहा। इससे पहले राज्य के खेल मंत्री हफीजुल हसन अंसारी ने प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय, टाटा स्टील सीएसआर के उपाध्यक्ष चाणक्य समेत कई खिलाड़ी और अधिकारी मौजूद थे। कस्तूरबा विद्यालयों में अनुबंध पर कार्यरत शिक्षिकाओं को अस्थायी नियुक्ति में आरक्षण। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में अनुबंध पर कार्यरत पूर्णकालिक शिक्षिकाओं को विद्यालय में होने वाली अस्थायी नियुक्ति में 25 प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। इसके लिए नियुक्ति नियमावली तैयार की जा रही है। नियमावली लागू होने के बाद इन विद्यालयों में पहली बार शिक्षिकाओं की अस्थायी नियुक्ति होगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को यह जानकारी विधानसभा में दी है। पंद्रह करोड़ आदिवासियों को अलग धर्म कोड नहीं मिलना दुर्भाग्यपूर्ण। अखिल भारतीय धर्म परिषद की बैठक मंगलवार को अंबेडकर भवन नई दिल्ली में हुई। अध्यक्षता विश्वनाथ वाकड़ी ने की। प्रेम शाही मुंडा ने कहा कि पंद्रह करोड़ जनसंख्या वाले आदिवासियों को धर्म कोड नहीं मिलना दुर्भाग्यपूर्ण है, जबकि अन्य समुदायों की जनसंख्या कम होने के बाद भी उन्हें पृथक धर्म कोड दिया गया है। उन्होंने कहा कि आदिवासी समाज से अपील है कि धर्म कोड के मामले में सभी एकता बनाए रखे और नाम पर सहमति बनाए, अन्यथा देश का आदिवासी समाज बिना धर्म कोड के बिखर जाएगा। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति की तारीख बढ़ी। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने Jharkhand राज्य और राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बीएड महाविद्यालयों के शैक्षणिक सत्र 2020-22 और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति 21-22 के लिए आवेदन करने की तारीख बढ़ा दी है। छात्र छात्राओं द्वारा छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन ई कल्याण पोर्टल पर 16 मार्च से 23 मार्च 2022 तक किया जा सकेगा। संबंधित शैक्षणिक संस्थानों द्वारा प्राप्त आवेदनों का सत्यापन का कार्य 26 मार्च 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं 26 मार्च को सत्यापन की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। किसानों की आमदनी दोगुनी करने की कवायद शुरू। स्थानीय उत्पादों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजार उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय कंपनी केपीएमजी को प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट के संचालन की जिम्मेदारी दी है। अगले महीने कंपनी के साथ करार होने की भी पूरी संभावना है। टेंडर के माध्यम से मिली यह जिम्मेदारी न सिर्फ कंपनी के लिए बल्कि Jharkhand के लिए भी अहम है। वन डिस्ट्रिक्ट वन फूड अभियान के तहत राज्य सरकार ने विभिन्न जिलों के प्रमुख उत्पादों का चयन कर लिया है, जिसके माध्यम से स्थानीय किसान की आर्थिक स्थिति भी सुदृढ़ होगी। Jharkhand में कोरोना के 27 नए केस मिले हैं, जबकि 42 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 203 है। भारत में छब्बीस सौ अंठानवे नए केस मिले हैं, जबकि चौंतीस सौ बावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बत्तीस हज़ार दो सौ पैंसठ है।
स्थानीय नीति बनने के बाद ही घर लौटेंगे झामुमो विधायक लोबिन। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कसम खाई है कि वे स्थानीय नीति बनने के बाद ही अपने घर वापस लौटेंगे। आगामी पाँच अप्रैल को पूरी व्यवस्था अपने साथ लेकर अपने घर से निकलेंगे। कपड़ा, छोटा गैस चूल्हा के साथ साथ चूड़ा, गुड़, सत्तू, प्याज और मिर्च साथ रहेगा। वे पूरे राज्य में घूमकर 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाने के लिए अभियान चलाएंगे। पहले संताल परगना और उसके बाद छोटा नागपुर घूमेंगे। उनका कहना है कि पूर्ववर्ती सरकार द्वारा लागू स्थानीय नीति की परिभाषा उन्हें स्वीकार्य नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वे पूर्व में स्थानीय नीति को लेकर न्यायालय द्वारा दिए गए फैसले का अध्ययन करेंगे, लेकिन कितने दिन अध्ययन होगा। Jharkhand में पुलिसकर्मियों को जल्द मिलेगा 20 दिन का क्षतिपूर्ति अवकाश। Jharkhand के पुलिसकर्मियों को 20 दिन के क्षतिपूर्ति अवकाश का लाभ बहुत जल्द मिलने जा रहा है। इसके साथ साथ राशन और महंगाई भत्ता बढ़ने की भी संभावना है। माले विधायक विनोद सिंह के ध्यानाकर्षण प्रश्न के जवाब में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने इसकी घोषणा सदन में कर दी है। बता दें, मंगलवार को Jharkhand vidhansabha में पुलिसकर्मियों की क्षतिपूर्ति राशि का मुद्दा माले विधायक विनोद सिंह ने उठाया। विनोद सिंह के सवाल पर विधायक सरजू राय ने भी राज्य सरकार की मंशा पर सवाल खड़े किए। माले विधायक विनोद सिंह के इस ध्यानाकर्षण प्रश्न के जवाब में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि पुलिसकर्मियों को 20 दिन के क्षतिपूर्ति अवकाश देने का काम बहुत जल्द पूरा हो जाएगा। मामले में 11 जनवरी 2021 को विभागीय पत्र आया है। राज्य सरकार इसे लेकर काफ़ी गंभीर है। जल्द ही इस पर सरकार निर्णय लेगी। चतरा में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की छात्रा की संदिग्ध अवस्था में मौत। चतरा जिला अंतर्गत इटखोरी में कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय की नौवीं की छात्रा मीना कुमारी की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई है। वह विद्यालय के वॉशरूम में गिरी पड़ी थी, जिसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, जहां चिकित्सक डॉक्टर अशोक कुमार ने मृत घोषित किया। घटना को लेकर छात्राओं, ड्यूटी शिक्षिका एवं वार्डन के विरोधाभास बयान से कई तरह की आशंका जताई जा रही है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए चतरा भेज दिया है। साइबर फ्रॉड को रोकने की कवायद तेज करेगा डॉट। राजधानी Ranchi समेत राज्य के सभी जिलों में साइबर फ्रॉड रोकने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन सख्त रवैया अपना रहा है। पिछले तीन दिनों से Ranchi, धनबाद, जमशेदपुर, हजारीबाग, गिरिडीह, रामगढ़ समेत आसपास के जिलों में डॉट के द्वारा टेक्नोलॉजी व सिक्योरिटी ऑडिट की मुहिम चलाई जा रही है, ताकि साइबर फ्रॉड करने वालों पर नकेल कसा जा सके। इस संबंध में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के निदेशक के एन राय ने बताया कि तीन दिनों के अंदर शहर के RIMS, CMPDI, NABARD, law college, सभी फाइनेंस कंपनियों समेत स्थानीय व्यवसायियों के फर्म पर भी जांच अभियान शुरू हुई।
Jharkhand के सदर अस्पतालों में सुरक्षित प्रसव नहीं। Jharkhand के जिला सदर अस्पतालों में सुरक्षित प्रसव के लिए भी आवश्यक दवा नहीं होती। महालेखाकार ने नमूने के रूप में राज्य के छह जिलों Ranchi, देवघर, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग, पलामू तथा रामगढ़ के सदर अस्पतालों के अंकेक्षण में यह लापरवाही पकड़ी है। बता दें, वर्ष 2014 से 19 के दौरान पाँच वर्षों के नमूने के रूप में की गई जांच में इन अस्पतालों में मातृ स्वास्थ्य सेवाओं के लिए अनिवार्य अन्य जरूरी उपकरणों व अन्य संसाधनों का भी घोर अभाव पाया गया। एक तरफ अस्पतालों में मातृ स्वास्थ्य से संबंधित दवा नहीं थी तो दूसरी तरफ दवा के करोड़ों रुपए बेकार पड़े रहे, बाद में सरेंडर भी हो गए। Jharkhand में जिला अस्पतालों के परिणामों पर यह रिपोर्ट मंगलवार को विधानसभा में रखी गई। Jharkhand में 12 से 14 साल के तेईस लाख नब्बे हजार बच्चों को आज से लगेगी टीका। स्वास्थ्य मंत्रालय ने 12 से 14 साल के बच्चों को कोरोना टीकाकरण अभियान से जोड़ने की घोषणा कर दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने सोमवार को ट्वीट कर देश के सभी अभिभावकों को अवगत कराया है कि देश में 16 मार्च से इस आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण शुरू किया जा रहा है। Jharkhand के 12 से 14 साल के तेईस लाख नब्बे हजार बच्चों को कोरोना से बचाव के लिए टीका देने की तैयारी है। जिलावार सूची भी तैयार की गई है। बता दें, Ranchi में 12 से 14 साल की उम्र के दो लाख ग्यारह हजार एक सौ अड़तीस बच्चे हैं। Jharkhand में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर तैयारी शुरू। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को अमल में लाने के साथ ही पूरे देश में शैक्षणिक माहौल बदल जाएगा। Jharkhand में इस नीति के लिए रोड मैप तैयार किए जा रहे हैं। सही तरीके से लागू करने के लिए पंद्रह सदस्यीय समिति का गठन किया गया है, जिसके संयोजक बीआईटी मेसरा के कुलपति डॉक्टर इंद्रनील मन्ना बनाए गए हैं। वहीं Ranchi यूनिवर्सिटी की कुलपति डॉक्टर कामिनी कुमार को सह संयोजक बनाया गया है। समिति की रिपोर्ट के बाद पूरे Jharkhand में एक साथ नई शिक्षा नीति लागू की जाएगी। आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं की परीक्षा को लेकर कोई तैयारी नहीं। Jharkhand academic council JAC board परीक्षा के साथ साथ आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा में भी बदलाव किए हैं। विभाग द्वारा पहले ही जारी किया गया है कि परीक्षा जून तक आयोजित किया जा सकता है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो बताते हैं कि इस बार आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा को लेकर दोगुना दबाव बढ़ा है। यह पहला मौका होगा जब इन तीनों कक्षाओं की परीक्षाएं ओएमआर सीट के साथ साथ थ्योरी पेपर पर भी बच्चों को देना होगा। अभी तक सिर्फ ओएमआर सीट पर ही परीक्षा आयोजित की गई थी। उन्होंने बताया कि पहले बोर्ड परीक्षा आयोजन के बाद दूसरी ओर ध्यान दिया जाएगा। Jharkhand में 15 लाख सदस्यों को कांग्रेस पार्टी से जोड़ने का लक्ष्य। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में कांग्रेस भवन में पार्टी के मंत्रियों एवं विधायकों के साथ सदस्यता अभियान को लेकर बैठक हुई। इस मौके पर प्रदेश कांग्रेस के एपीआरओ भवेश चौधरी, जितेंद्र कसाना, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, बन्ना गुप्ता, बादल पत्रलेख विशेष रूप से उपस्थित थे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने तमाम विधायकों को कांग्रेस सदस्यता अभियान को गति देने का निर्देश दिया और कहा कि अपने अपने विधानसभा में कांग्रेस सदस्यता अभियान को अविलंब पूरा करवाकर रिकॉर्ड प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में जमा करे, ताकि उसका आकलन कर समाज के सभी वर्गों, खासतौर पर महिला एवं युवाओं को पार्टी की मुख्यधारा में जोड़ा जा सके। डेढ़ माह बाद Ranchi के मोराबादी मैदान के पास दुकानों की शिफ्टिंग शुरू। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान के पास की बंद दुकानों की डेढ़ महीने बाद शिफ्टिंग शुरू हो गई है। 15 मार्च 2022 मंगलवार को मोराबादी मैदान के मोबाइल टावर के पास करीब 35 दुकानों को शिफ्ट किया गया। इस क्षेत्र की बंद दुकानों की शिफ्टिंग नहीं होने से सोमवार को Jharkhand हाई कोर्ट ने अवमानना दायर किया था। मालूम हो कि गत 27 जनवरी 2022 को हाई सिक्योरिटी जोन मोराबादी मैदान के दिन दहाड़े गैंगवार के बाद उसके अगले दिन 28 जनवरी को जिला प्रशासन ने इस क्षेत्र में निषेधाज्ञा लागू कर दिया था। Jharkhand आ रहे किसान नेता राकेश टिकैत। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत 22 और 23 मार्च 2022 को Jharkhand आ रहे हैं। वह लातेहार जिले के नेतरहाट स्थित टुटुआ पानी मोड़ में आयोजित ग्रामीणों की सभा को संबोधित करेंगे। यह सभा नेतरहाट फायरिंग रेंज रद्द करने की मांग को लेकर आयोजित की गई है। इसमें 245 गांवों के ग्रामीण शामिल होंगे। दो दिनों तक चलने वाले इस विस्थापन विरोधी आंदोलन को राकेश टिकैत अपनी उपस्थिति में धार देंगे। हर गांव में उनके आने का निमंत्रण लोगों तक पहुंचाने का सिलसिला जारी है। होली पर जहरीली शराब को लेकर खुफिया विभाग अलर्ट। Jharkhand में होली पर अवैध व नकली शराब खपाने की तैयारी है। यह सूचना Jharkhand पुलिस की खुफिया एजेंसी विशेष शाखा की है, जिसके सत्यापन के लिए सभी जिले में संबंधित पुलिस पदाधिकारी व उत्पाद विभाग की टीम छापेमारी कर रही है। सभी जिलों को शराब के अवैध धंधे में लिप्त धंधेबाजों की सूची का सत्यापन कराने व दोषी मिलने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने संबंधित आदेश भी दिया जा चुका है। सभी जिले होली तक अलर्ट हैं। कई जिलों से दर्जन भर से अधिक गिरफ्तारियों व कई अड्डों के ध्वस्त किए जाने संबंधी सूचना आ चुकी है। Ranchi शहर में हेथू नामकुम के जोरार के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में भी पुलिस चौकस है और अपने गुप्तचर के माध्यम से अवैध व नकली शराब के बारे में जानकारी ले रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.